आप देख रहे हैं दखल न्यूज कॉंग्रेस के प्रदर्शन में लोगों को नहीं पता था क्या है CAA किसी ने इसे कर्ज माफी तो किसी ने यूरिया से जोड़ा प्रदान मंत्री नरेंद मोदी ने आचर भूजर योजना शुरू की मध्यप्रदेश सहित साथ राज्यो को मिलेगा फाइला 36 गड़ नगरे निकाय चुनाव में कॉंग्रेस रही आगे बीज़ पी को फिर लगा तगड़ा जटका और एमसी यू में नहीं थम रहा विवादों का सिल्सिला अब एचोडी पर छात्रा ने लगाए अब अधिरता और प्रतार ना क्यारो नमस्कार मैं हूँ शेफाली आप देख रहे हैं रखा लिए उस खबरे विस्तार से मध्यप्रदेश में कॉंग्रेस ने सीए के खिलाफ संविधान बचाव नियाई शान्ती यात्रा निकाली मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री और PCC चीफ कमलनाथ भी इस शांती मार्च में शामिल हुए और केंदर सरकार के इस कानून का विरोध किया मुख्यमंत्री कमलनाथ ने कहा कि भाजपा जनता का ध्यान मोडने की राजनिती करती है आज हमने जो शांती मार्च किया है वे सिर्फ भोपाल और प्रदेश के लिए नहीं यद देश के लिए हैं ऐसा कोई कानून मध्य प्रदेश में लागूर नहीं होगा कॉंग्रेस के समविधान बचाओ न्याय शांती यात्रा के मद्दे नजर दो दिन पहले ही प्रशाशन ने भोपाल से 1344 हटा दी थी इसके बाद कॉंग्रेस ने C.E.A. और N.R.C. के खिलाफ समविधान बचाओ न्याय शांती यात्रा निकाली इस यात्रा में कॉंग्रेस के कई दिगजने का शामिल हुए भोपाल के रंगमहल इलाके से मिंटो हॉल तक यात्रा निकाली गए इस मौके पर प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष और मुख्यमंतरी कमलनात ने कहा हमने जो शांती मार्चन किया है या सिर्फ भोपाल और प्रदेश के लिए नहीं या देश के लिए है आज हम देश के दिल से या संदेश देना चाहते हैं कि किस तरहा केंद्र सरकार देश को तोड़ना चाह रही है उन्होंने कहा कि प्रश्ण ये नहीं है कि कानून में क्या लिखा है, प्रश्ण ये है कि इसमें क्या नहीं लिखा, प्रश्ण ये नहीं है कि इसका क्या उप्योग होगा, प्रश्ण ये है कि इसका क्या दुरुप्योग होगा. इसमें क्या निखा है, इसमें क्या नहीं लिखा है, प्रश्ट नहीं है कि इसका क्या उप्योग होगा, इसका क्या दूरुप्योग होगा, यह आज हमारे साम में प्रश्ट है, और इस प्रकार का कानून लाना, इस प्रकार का कानून लाना, मैं तो सब पत्रिकार साथियों से कि अगली दफ़ा आप बैठेंगे मैं पूछूगा आप कहां के नागरिक से कोई सबूत है आप सबूत लाईएगा आपने पड़े बार बाप दादाओं का सबूत लाईएगा तो यह जो आज इसकी सफाई देना चाहरे है यह तरह तरह की बाते करें आज जनता को गुम्रया करने का यह पूरा प्रयात है कानून संविधान विरोधी देश विरोधी धर्म विरोधी हो ऐसा कोई भी कानून मध्यप्रदेश में लागू नहीं होगा एनासी और सीये का अंदूरी लक्ष कुछ और है तेम कमलनाज ने कहा कि हमें देश की संविधान और संस्कृति की रक्षा कर ली है इस यात्रा के दोरान बड़ी संख्या में सरकार के मंतरी और बड़ी संख्या में कॉंग्रेस कारेकरता शामिल हुए कॉंग्रेस नेताओं ने कहा कि लोगतंत्र की रक्षा करने के लिए हमें सड़क पर उतरना पड़ा है इन दोर में भी शांती मार्ज निकारा गया जिसमें बड़ी संख्या में कॉंग्रेस नेता शामिल हुए समिधान बचाओ नियाए शांती यात्रा निकाल रहे कॉंग्रेस नेताओं का कहना था कि ये कॉंग्रेस के नेता सलकों पर नहीं उतरे हैं ये देश की जनता है जो लोगतंत्र और देश की एकता के लिए इस प्रदर्शन में शामिल हुई है नागरिक ता को लेके कानून जो बनाया गया है निश्ची तोर पर ये आम जनता के साथ में बिस्वाजगात है इस देश की आजादी में जिन महान सबूतों की बलदान और त्याक के कारण हमको आजादी मिली उन लोगों के द्वारा जो समधान बनाया गया बाबा साथ भीमराम अम्बेट करने जो समधान में रचना की निश्ची तोर पर उसमें सभी जाती, सभी धर्म, सभी सद्वा समधाएक लोगों के लिए सजाबट करने का काम किया है उसमें हंने हं लोगों की बात किया मश्लिम बात नहीं है、 क्या वह इस देस्वा नहीं है निश्चे तोर पर सब को सजागे रगना पड़ेगा अगर देश को सवर और सक्षम बनाना है तो और अगर आपको तोड़ फोल करने का काम करना जो सुरू से आपने किया तो एक अलग चीज है उसको जनता बरदास नहीं करेगी जो हिंसक प्रदर्शन हुए है असपास बंग पर जब उनको पकड़ा पुलिस ने तो उजागर हुए हैं कि भार्दी जनता पार्टी वाले ही आग लगा रहा है और वोई विद्रो कर रहा है सिर्व इसलिए कि हिंदू-मुस्लिमों के बीचम दरार हो और उनको स्वार्थ सिद्धी की पूर्ती हो नागरिक्ता संशोधन कानून के विरोध में कॉंग्रेस पाची ने भोपाल में शांती मार्च निकाला विरोध में शामिल होने आए लोगों ने अपनी अलग अलग प्रतिक्रिया दिये प्रदेशन कारियों से जब नागरिक संशोधन कानून के बारे में पूछा गया तो उनको इस कानून के बारे में जानकारी ही नहीं थी प्रदेशन कारियों ने कहीं यूरिया तो कहीं किसान कर्ज माफी को लेकर विरोध बताया कुछ प्रदशनकारियों ने तो इस कानून को देश हित में ही बताया है कॉंग्रेस द्वारा भोपाल में नागरिक संशोधन कानून को लेकर विरोध प्रदशन किया गया जिसमें भोपाल सहित अन्य प्रदेशों के लोगों ने भाग लिया प्रदेशन कारियों से जब नागरिक्ता संशोधन कानून और NRC के बारे में पूछा गया तो उन्हें इस कानून का पता ही नहीं था प्रदेशन कारियों ने बताया कि वो पार्टी की रैली में शामिल होने आए है प्रदेशन कारियों ने प्रधान मंत्री मोधी को लेकर कहा उनको कोई खत्रा नहीं है मोधी अच्छा कारे कर रहे हैं और ये बिल भी अच्छा है प्रदेशन में शामिल हुए कि सानों ने कहा कि उनको यूरिया नहीं मिल रहा इसलिए वो प्रदेशन कर रहे है डागरिता शंसोधन कारून के विरोध में आज कांग्रेस निकाली है, यह हम बात करते हैं कुछ लोग से अब कहां से आए है ले यह बात कुछ लेकर आए? कौन सा शंसोधन देड़ा? नागरोटी क्या है यह? क्या है इसमें क्या है कि इसमें विरोध किस चीज का है? नागरोध नागरोध आब बताई किस भी से में यह से चली हम यह स्टर में मिल पारा हमें रुकाट लग रही फूसे अच्वत वीरोध में हैं और यह जो समीधान रख्षा किसे ख़तरे में आ गया गया इसलिए आगा कि हमें खाद नहीं मिल रहा है वह करद महां पी नहीं हो जाए और इसके लिए मतलब अठाने जाहते हैं तो करद माफी क्यों दो रही है और अज्वाथ इस लिए यह पांप नहीं हो पा रही है यह हम यह काला पी बिवल थे आप किस लिए यह यह देखनेक लिए था क्या कि यह आरब गुन को बता नहीं बदानी चांब ने बुल कि अपने नागरिक्ता और निया इसके लिए है तो बुलाया गया था है यह नागरिक्ता विरोध में है कि अपने पैग्राइश से फिर्टि नागरिक्ता था है कि संजब लिए सभी का लिए सब्याई सभी का लिए प्प्लिक के लिए सब्सक्राइब कर दें तो घरने के लिए सबी सुधाय सबी सरकार बढ़िया एक नमा को दिकत नहीं मोदे जी बढ़िया है बहुत एक नमारे मोदे जी पर उसको मानते हम उनको कड़र करते है रोक इतनी शाइन चलाते हैं अभी हम आये कमल्लाज प्रदानमंद्री नरेन मोदी ने अचल भूजल योजना शुरू की इससे मधिपतेश सहित साथ राज्यों के 78 जिलों के 8,350 गाउं को सीधा लाग मिलेगा इस योजना में 6,000 करोड रुपे खर्च किये जाएंगे प्रदानमंद्री नरेन मोदी ने दिल्ली के विग्यान भवन में आयुजित कारिकर में अचल भूजल योजना की शुरूआत की एक दिन पहले ही पीम मोदी की अध्यक्षिता में हुई केंद्री क्याबिनेट ने 6,000 करोड रुपे की इस योजना को मंजूरी दे री इसी योजना का उदेश ग्रामेंट छेतर में भूजल प्रबंधन को बढ़ावा देना है कुल मिलाकर साथ राज्यों के 8,350 गावों को इसका लाब मिलेगा इन राज्यों में उतरप्रदेश, मधप्रदेश, हरियाना, गुजरात, महराष्ट, रजस्थान और करनाटक शामन है साथ ही इसने किसानों की आपदनी दोगुनी करने के भी मदद करेगी अटल भूजल योजना 5 साल के लिए है इसी कारिक्रम में पियम मोदी ने एलान किया कि रुटांग दर्वे के नीचे बनने वाली इसमारिक महत्व की सुरंग को पूर्व प्रधानमंद्री अटल भीहरी बाजपई के नाम पर किया गया है इस सुरंग को बनाने का निर्णय 3 जून 2000 को लिया गया था तब बाजपई प्रधानमंद्री से पानी को लेकर के अटल जी का जो वीजन था वो वीजन आज भी हमें प्रेना देता है सरकार का उदेश 2020-21 से 2024 पचीस तक गाउं में भुजल का प्रबंदन करना है 6000 करोर की इस योजना की आधी रकम वर्ड बैंक से कर्ज के रूप में होगी जिसे केंदर सरकार अदा करें ही शेश आधी राशी समाने बजटर में केंदर मदद के तौर पर उपलद कराए जाएगी योजना पर दो तरहा के काम होंगे पहला राज्य में भुजल प्रबंदन के लिए व्यवस्था को मजबूत करना नेटवर्क की निगरानी करना और जल उपभोकता संगठनों को तयार करना है दूसरा भुजल प्रबंधन का बहतर अभ्यास जल सनरक्षन योजना मौजूदा योजनाओ में प्रबंधन को लागू करना तथा मांग प्रबंधन के अभ्यास को स्विकार करना है पूर्व प्रधान मंत्री अटल बिहारी बाजपे की जैंती के मौके पर तमाम राज नेताओं ने उन्हें शद्धान्जली दी और उनकी समाधी पर पहुच कर उन्हें नमन किया प्रधान मंत्री नरे मोदी प्रह मंत्री अमिशाह रक्षा मंत्री राजनात सेंग समेथ तमाम बड़ी खास्यों में पूर्व प्रधान मंत्री भारत रत्न अटल बिहारी बाजपे जीपो उनकी जन्हें जैंती पर कोटी गोटी नमन केंद्री ग्रह मंत्री अमिशाह ने ट्वेट कर कहा अटल जी ने जहां एक तरफ खुशल संगठनकर्था के रूप में पार्थी को स्मीच कर उसे अखिल भारती सुरूप दिया वहीं दूसरी ओर देश का नेत्रत करते हुए पोखरन परमानू परिक्षरवा कार्जिल विद्व जैसे पैस्वी से भारत की एक मजबूर छवी दुन्या में बनाई अटल जी की जनुजयन की के अफसर पर उन्हें कोटी कोटी वंदन पूर्व प्रधानमंत्री अटल भीहारी बाजपेईजी ने अपनी राष्टरवादी सोच बेदाख छवी और राष्ट समर्पित जीवन से भारतीय राजनीती में एक अमिच्छाप छोड़ी विचारधारा और सिध्धांतों पर आधारिक अटल जी के जीवन में सक्ता का तनिक मात्र मुह नहीं रहा उनके नेत्रत्व में देश ने सुशाशन को चरितार्थ होते रेखा इस मौके पर प्रधार्मंत्री नरेमोदी ने एक वीडियो के तरिये अटल जी को नमन किया कौन कहता है भगवान नाचते नहीं कौन कहता है भगवान नाचते नहीं गोपियों की तरह तुम नचाते नहीं अच्चुतं केशवं क्रिष्ण दामोधरं राम नारायळं जानती वल्लभं जानती वल्लभं जानती वल्लभं जार्खन विदान सवाचुनाव में शांदार प्रदर्शन करने के बाद जार्खन मुक्ती मोर्चा नेहेमन सोरेन को विधायक दलकान नेता चुन लिया है अब सोरेन 29 दिसंबर को मुख्रवंतरी पत्किशा पत लेंगे समहारो राची के मोरहबादी मैदान में होगा हेमन सोरेन के शपत समहारो में कई दिगच राश्नेताओं के मरजु द रहने की समभावना है समहारो में कॉंग्रेस की कारिकारी अध्यक्ष सोनिया गांधी और राहुल गांधी भी भाग लेके प्रधान मंत्री नरिन मोदी को भी शबत समारों का नियोता दिया जा रहा है इससे पहले मंगलवार को हेमन सोरेन ने 50 विधायकों का समर्थन पत्र राजभवन जाकर राजपाल द्रॉपदी मुर्मू को सौपा इस मौके पर उनके साथ विधायकों के आलावा जामूमो प्रमुख शीबू सोरेन, कॉंग्रेस प्रवेक शक्तियस सिंग देव, प्रदेश कॉंग्रेस प्रभारी, आर्पी एन, सिंग, सह प्रभारी, उमंग सिंगार, कॉंग्रेस नेता अजेशर्मा भी मौजूद थे इससे पहने जारकंद मुक्ती मोर्जा विधायक Del की बैठक में हें मन्त सोरेन को नेता चुनने की घोशना की गई माखलाल चतुरवेदी पत्रिकार्ता विश्विध्याले में कॉंट्रेक्ट प्रोफेसरों के जाती कांड का विवाद थमा ही नहीं था कि एक और विवाद सामने आया जनसंचार विवाद के होडी संजीव गुपता पर एक छात्रा ने अभधरता और प्रतारना का आरोप लगाया है MCU के गेट पर बैठी छात्रा बोली होडी हमसे बॉइफ्रेंड का नाम पूछते हैं रोज के इन विवादों से MCU की चबी धूमिल हो रही है माखलाल चत्रवेदी राष्टी पत्रकारता विश्व विध्याले के मुखे द्वार पर दो छात्राओं ने मंगलवार रात पहुँच कर धरना दिया पहले तो छात्राओं ने पत्रिकारता विश्व विध्याले प्रबंदन को जमकर कोसा फिर विस सड़क पर ही धन्ने पर बैठ गई छात्राओं से मिलने पहुचे रेक्टर श्रीकांत सिंग से छात्राओं ने कहा कि उनके जनसंचार विवाग के एचुडी संचीव गुप्ता उनसे वाट्रिंग का नाम पूछते हैं साथ ही उनकी कक्षाओं में उपस्थेती कम बताते हुए परिक्षा में बैठाने से भी इंकार कर दिया है छात्राओं ने बताया कि वे पतरिकारता विश्य विध्याले में मास कम्मुनिकेशन में सेकेंड एर की छात्रे हैं बेटबीयत खराब होने की वज़ा से कक्षा में शामिल नहीं हो सकी थी उनकी शनिवाज से परिक्षाओं शुरू हुई है परिक्षा से पहले उन्होंने पिता के साथ कुल्पती से मुलाकाद कर सारी इस्तिती से अवगत कराया था इसके बावजूद उन्हें परिशा में शामिल नहीं होने दिया जा रहा है इसके बावजूद उन्हें परिशा में शामिल कर लिया गया है चात्राओं ने बताया कि पहले तो सभी कम उपस्तिती वाले चात्र चात्राओं को निश्कासित कर दिया गया था बाद में नोटिस जारी किया कि 500 रुपे जमा कर वे परिशा में शामिल हो सकते हैं इस नोटिस के आधार पर जब हमने होडी से मुलाकात की तो उन्होंने कहा कि एक चात्रा परिशा में शामिल हो सकती है लेकिन दूसरी को चरित रहीन और शैतान बता कर परिशा दिलवाने से इंकार कर दिया चात्राय रात में एमपी नगर्थाने भी पहुची वहां पहुचकर उन्होंने अपने ही डिपार्टमेंट के होडी संजीव गुपता के खिलाब आपत्ती जरक शब्दों का प्रेयोग करने को लेकर शिकायद की इसके बाद वे वापस आकर धरने पर बैठ गई वे देर रात तक धरने पर बैठी रही तमाम समय से विवादों का केंदर बने एंसी यू के रेक्टर शिकांत सिंग ने कहा कि छात्राओं को पस्थिती कम होने के कारण परिक्षा देने की अनुमती नहीं दी गई है ऐसे धरने प्रदर्शन के कारण किसी को नियमों से बाहर जाकर परिक्षा देने की अनुमती नहीं दी जा सकती समय ब्रिक का है ब्रिक के बाद जल्द हाजिर होंगे आप देखते रहे हैं दखलने उस प्रिक के बाद आपका स्वागत है नगरी निगाय चुनाओ में सत्ता रून कॉंग्रेस को बड़ी सफलता मिली है वोटरों ने विधान सभाद चुनाओ की तर्ज पर कॉंग्रेस के पक्ष में जम कर्मत दान किया प्रदेश के 151 निकायों के 2840 पारशत पत के चुनाओ में कॉंग्रेस ने 1283 वार्डों में जीत दर्ज की हैं वहीं भाजपा को 1131 वार्डों में जीत तीस पारशत जनता कॉंग्रेस चतिस गड़ और 364 निर्दलिय पारशत विजय हुए है चतिस गड़ के 10 नगर निकायों में कॉंग्रेस ने बड़ी छलांग लगाई और साथ में अपना महापौर पक्का कर लिया राजन गाउं धमतरियों और कोर्बा में पेज फसा है यह निर्दलिय पारशत निरनायक भूमिका में हैं फ्रदेश की सत्ता से बाहर होने के बाद हुए पहले नगरी निकाय चुनाव में भाजपा को बड़ा जटका लगा है एक भी नगर निकाम में भाजपा अपने दम पर महापौर बनाने की सिती में नहीं है रायपूर और वि कॉर्बा में कॉंग्रेस को चार और भाजपा को पांच निर्दलियों के समर्थन की जरूरत है कॉर्बा में कॉंग्रेस को दस और भाजपा को आठ पारशत और धमतरी में कॉंग्रेस को दो और भाजपा को तीन पारशत की जरूरत है चतिजगर कॉंग्रेस के अध्यक्ष के चुनावड़ा है जनता ने जिस तरह से कॉंग्रेस पर भरोसा जाता है उससे साफ है कि वे सरकार के काम से संतुष्ठ है बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष विक्रम उसे इंडी ने कहा कि परिणाम कॉंग्रेस सरकार को आयना दिखाने के लिए काफी है विधान सभा चु पेश सरकार अलग प्रिये हो गई है जनता कॉंग्रेस अध्यक्ष अमित जोगी ने कहा जनता ने कॉंग्रेस को नकार दिया है रायपूर बिलासपूर कोरवा में किसी को इस पष्ट बहुमत नहीं मिला है निर्दलियों की खरीद फरोक्त कर भले ही कॉंग्रेस इन निकाय वाला फ्यूल कास्ट एजस्ट्मेंट बिजली कंपनी 17 पैसे प्रती यूनिट घटाने जा रही है जिसका सीधाला बिजली उपभोक्ता को मिलेगा बिजली सस्ती होगी जबलपुर मद्वरदेश में बिजली कंपनी तिमाही में तैह होने वाला फ्यूल कास्ट एजस्में घटाने जा रही हैं घरेलू उपभोगता से अभी 30 पैसे प्रती यूनिट FCA वसूला जाता है जो कंपनी अब 13 पैसे प्रती यूनिट करना चाह रही है यही यानी 17 पैसे प्रती यूनिट की बचत होगी ज्यादा खपत करने वाले उपभोगतां को काफी राहत मिलेगी मदिप्रदेश पावर मैरेच्मेंट कंपनी की ओर से दिसंबर में FCA को लेकर प्रस्ताव बनाया गया है थर्मल पावर प्लांट में बिजली बनाने के लिए कोईला और तेल पर होने वाले खर्ट के आधार पर 3 महा का FCA तैह होता है कभी यह बढ़ता है तो कभी कम हो जाता ह अभी तक 30 पैसे प्रती यूनिट ये वसूला जा रहा था इस बार कंपनी के आंकलन में 13 पैसे प्रती यूनिट FCA तैह हुआ है जैनवरी के बिल में नया FCA लागू होगा अभी पावर मैरेच्मेंट कंपनी के प्रस्ताव पर मधप्रदेश विद्योत नियामक आयो की इदरे प्रभावी होंगी अभी 300 यूनिट बिजली की खपत वाले उपभोगताओं को करीब 90 रुपे FCA पर खर्च करना होता था ये 30 पैसे प्रती यूनिट के दर से वसूला गया अब यदि 13 पैसे प्रती यूनिट FCA लागू हुआ तो 300 यूनिट खपत पर 49 रुपे ही होगा और उपभोगता को करीब 51 रुपे की बचत होगी गाउं से मुखे मार्ट तक आने के लिए पुल तो बना मगर सड़क से नहीं जोडा गया तीन साल बीद गए जिमेदारों ने सुद ही नहीं ली इस पुल और सड़क के बीच मात्र 30 मीटर की ही दूरी है लेकिन राम पंचाई छेत्र धनहरा में एक नदी में बना पुल तीन सालों से सड़क से जुड़ने की रह तक रहा है इस पुल को बने तीन साल बीद गए लेकिन पुल को सड़क से जुडा नहीं गया मतलब लाखों की लागत से बना पुल लोगों की किसी काम का नहीं है सड़क से महस तीस मीटर दूर है ये पुल मगर इस पीच खाई इतनी गहरी है कि लोगों का इस पार से उस पार जाना असंभव है बरसात में तो हालात इसकदर खराब हो जाते हैं कि खाई में पानी भरने के बाद सड़क और पुल पर भी चड़ जाता है और अंजाने में लोग हाथसे का शिकार होते हैं और ऐसे ही हाथसे में एक शक्स की मौत हो चुकी है सिंग रॉली जिले की ग्राम पंचाय चेत्र धनहरा चतीस गड़ की सीमा से लगा हुआ है धनहरा में रहने वाले लोगों का रोप है कि सर्पंच ने सरकार के खजाने से पैसा निकाल कर हजम करने के लालच में गुरवत्ता विहीन पुल तो बनवा दिया और काजों में दर्शाकर पैसे भी निकलवा कर हजम कर लिये लेकिन तीन साल बीच जाने के बाद भी उस पूल का कोई उप्योग नहीं हो पा रहा है लोगों ने जिले के कलेक्टर पंचायद सीओ विधाय को शिकायद की लेकिन आज तक सरपंच सचिव पर कोई कारवाही नहीं की गई ना ही इसकी गुडवत्ता की जाज करवाई गई और ना ही इस सडक और पूल के बीच मौत की बनी खाई को भरा गया जिला प्रशाशन किसी और बड़े हाथ से के इंतसार करें दो साल से रोट टूटा है पूल बन गई दो साल से आवा गवन नहीं हो रहा है इस रोट से बहुत भारी से वेश्या कम से कम पचास बस्तियों बस्ति है इसमें से कई लोग आ रहे हैं गिर जाते हैं गोड़ा तूट जाता है एक एक मलगो का मिरित्ती भी हो गई इस रोट गिर के खाले खाई बन गया है पूल बन गया 15 लाग का रोड आज तक नहीं बन भी प्रवापशील हो गई हैं कलेक्टर वा जिला निर्वाचन अभिकारी केल चोहान ने बताया कि काकेर जिले में तीन चरणों में मतदान संपन कराया जाएगा तिनों चरणों के लिए नाम निर्वाचन पत्र प्राप्त करने की अन्तिम्तित ही छे जन्वरी है नाम वापस लेने के अन्तिम्तिती 9 जन्वरी के दोपहर 3 वजे तक समय निर्धारिद है ततपस्षात निर्वाचन लड़ने वाले अभ्यार्थयों की सूची तैयार की जाएगी और निर्वाचन प्रतिकों का आवंटन किया जाएगा उसके बाद निर्वाचन लड़ने वाले अभ्यार्थियों की सूची का प्रकाशन किया जाएगा प्रथम चरण का मतदान 28 जनवरी दुते चरण का मतदान 31 जनवरी और 33 चरण में 3 फरवरी को मतदान संपन कराया जाएगा मतदान केंदरों में मतदान तिथी कोही मतदगर्णा की जाएगी तथा यदि आवश्यक हो तो विकासखन मुख्याले पर प्रथम चरण के लिए 29 जनवरी दिन बुधवार दिते चरण के लिए 1 फरवरी दिन शनिवार और 33 चरण के लिए 4 फरवरी मंगलवार को मतदगर्ण संपन कराई जाएगी बोपाल दिला प्रशाशन ने भू माफिया एवं आपराधी प्रवती के लोगों के अवैद कब्जे हटाने के मुहीम शुरू कर दी है इस अभियान के ताहद बैरागड में इम्रान सटोरिये के मकान को तोड़ दिया गया है ग्राम बेटा के पास एति हासिक टेकरी के पीठे सरकारी जमीन पर बनी डेरी को भी जेसीबी मशीन से धोस्त किया गया है इम्रान सटोरिये का मकान तोड़े जाने से लोग खुश नजर आए और पक के मकानों को छोड़ दिया गया एस डिया मुपाद्या ने बताया कि फिलाल माफिया इवाम अपरादियों की और से किये गए कबजे हटा जा रहे हैं दूसरे चनल में टेखरी को भी अतिकरमन मुक्तित किया जाएगा पुलिस की मौजूदगी में सादू वासवानी कॉलेज रोट पर इमरान साटूरिया के मकान का बाहिस्सा गन इवाम हतौरों की मदद से तोड दिया गया थाना परबावी शिपाल कुछवा के नुसर इमरान इसी मकान से सट्टे की पर्चिया लिखता था इसका पिछले दिनों एक सोशल मीडिया पर वीडियो भी वाइरल हुआ था इसमें खुले आम सट्टे की पर्चिया लिखी जा रहे थी तोड़ फोड के दोरान इमरान के रिष्टेदार विरूद करने पहुंच गए लेकिन पशासन ने ताला तोलने के बाद मकान दोस्त कर दिया बेरागार इवाम खजूरी थाना पुलिस ने कुछ अन्न माफिया इवाम अपरादियों के घरों को और संपत्यों को भी चिन्नित किया है जल्दी उनके खिलाब भी कारवाई की जाएगी क्रिस्मस के तयोहार का जश्ण पूरी दुनिया के कई देशों में मनाया जा रहा है क्रिस्मस की तैयारिया हफ्ते भर पहले से शुरू हो गई थी अब इसका जश्ण मनाया जा रहा है 25 दिसंबर के दिन लोग प्रभू एश्यू के जन दिवस को मनाते हैं इस मौके पर देश और दुनिया भर के लोग क्रिस्मिस ट्री सजाकर अपने दोस्तों को उपहार बाटते हैं खासकर सांटा के रूप में लोग एक दूसरे को गिफ्ट दे कर मैरी क्रिस्मिस बोलते हैं मर्द्य परदेश और 36 गड़ में प्रभू ईशु के जन दिवस पर विभिन चर्चों में विशेश प्रातना सभाराखी गई मर्द्य परदेश और 36 गड़ के मुखि मंत्री ने भी अपने अपने प्रदेश के वासियों को क्रिस्मिस की बदाय दी 25 दिसंबर के दिन लोग प्रभू ईशू के जर्म दिवस्त को मनाते हैं, बाजारों में रौनक होती है और इसाई समाज के लोग खूप शौप लेंग करते हैं क्रिस्मस के साथ ही कई अन्य त्योहर और नए साल के जर्शनी की वज़ह से लोगों में खुशी और उट्सा चरम पर होता है भौपाल के सैंट जोसर्फ चर्च में विशप ने विशेश प्रात्ना की जिसमें इसाई समाज के लोग शामिल हुए रोशनी से नहाय शेहर भर के गरजा घरों में मंगलवार रात को सेखरों की संख्या में इसाई समाज के लोग मौजूद थे सालेंट होली नाइट और चर्नी में चमका सितारा फैदा हुआ इशू हबारा जैसे केरोल काय जा रहे थे सब्ध रात में क्रिस्मस का उल्लास नजर आ रहा था कोई बाइबल का पाठ कर रहा था तो कोई इशू के जन्म की छांकी को नहार रहा था इस मौचे पर जैसे ही रात बारा बजे प्रभी इशू के जन्म की खोषना की गई लोगों ने एक दूसरे को गले लगा कर मेरी क्रिस्मस कहा और वो पहार भटे प्रभु इशु के जर्म दिवस पर केक भी काटे गए और सभी में एक दूसरे का मुँ मीठा कराया प्रदेश के मुखमंतरी कमलनाथ में आज विशप को क्रिस्मस की बधाई दी प्रभु इशु के जन दिवस पर प्रदेश वासियों को बधाई दी बहुत कुछ दूसरे के दिवस पर के बीच भी में आप सब को क्रिस्मस और सबक्रों की बहुत है इसले बनाइन जाता है की जो शब्धू के लग देश के मानाई जाता है इसलिए मना कि जाता है कि जो संदेश है जो बाइबल का संदेश है शांतिका लियार का लिए वही च्छतिसकर के मुख्य मंत्री भूपेश बगेल ने आज क्रिस्मस पर पर राजधानी राइपूर के सेंट पॉल के ट्रिटल पहुँचकर मसी समाज समित प्रदेश वासियों को प्रभू उईशू मसी के जरंदेमस पर बधाई दी शुपकामनाई दी इस अफसर पर बखेल ने कहा कि राजधा सरकार प्रभू उईशू के पताय मार्क पर चलकर समाज के सब ही वर्गों और प्रदेश के विकास के लिए ततपर है इस बुलिटिन में फिल हाल इतना ही आप देखते रहे दखल नेउस दखल आपके हद में संगीत की स्वर लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गर तक जोपड़ी से महलों तक ठेलों से मेलों तक पकडंडियों से सडकों तक गाउं से शहरों तक व्यापार से उद्ध्यों तक राजडीती से कूटनीती तक दखल नीउस आपके हद में कि अ कि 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 आप देख रहे हैं तक खल नीउस